फ़ोटो या कुछ मतलब उस डायरेक्शन में जैसे मतलब अगर केस जा रहा है, जैसे VIP को ढूँढने में केस जा रहा है, तो उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए आज तक मुझे कोई भी फ़ोटो नहीं मिला, जो कि मतलब मैंने तो उनको पहले भी कहा था कि अगर मैं तो आज भी कहता हूँ, अगर कोई भी, अगर वो पर्सनैलिटी मतलब वो अगर VIP या उसके एसोसिएट्स हैं जिनको मैंने मतलब देखा था वहाँ पे, अगर उनमें से कोई भी अगर आज भी मेरे सामने आता है या उसको मुझे मुझे उनका फ़ोटोज़ या कुछ भी लेटेस्ट फ़ोटो मिलता है तो मैं उनको पहचान सकता हूँ, मैं आइडेंटिफाई कर सकता हूँ। तो ये चीज़ मैंने एसआईटी के आगे भी रखी थी, तो पता नहीं उस डायरेक्शन में उन्होंने काम किया नहीं किया, मगर अभी तो ऐसे खैर ऐसा ही लग रहा है कि मतलब उन्होंने उस डायरेक्शन में काम नहीं किया है। तो मुझे वो सोलह तारीख वाले गेस्ट पे शक है। अगर वो वो गेस्ट है, अगर वो वही VIP निकलते हैं तो ये बहुत बड़ी बात है जो एसआईटी अभी तक वहाँ पे नहीं पहुँच पाई है। और अगर वो नहीं निकलते हैं, अगर वो गेस्ट वो नहीं है, तो उनको खुद आगे आना चाहिए, ठीक है ना। अगर मैं बोल रहा हूँ, अगर मैं बोलता हूँ कि अब वो हो सकते हैं, और अगर इस वीडियो को वो भी देख रहे हैं तो उनको भी एक बार आगे आके बोलना चाहिए कि हम नहीं हैं भाई, तुम हमें कैसे बोल रहे हो, हम वहाँ पे आए थे, अपने काम से आए थे, कुछ भी कर रहे हैं। तो उनको भी एक बार मीडिया में आके ये चीज़ बोलनी चाहिए कि हम नहीं हैं वो गेस्ट जिस गेस्ट की आप तलाश कर रहे हो। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो उनको सामने आना चाहिए, अगर नहीं है तो फिर इस पर हमें थोड़ा और काम करने की ज़रूरत है इस चीज़ पे, क्योंकि हमें पता है इस केस में चार एक्यूज्ड हैं, तीन तो ऑलरेडी हैं और एक जो है वो VIP है जो अभी तक नहीं मिला हुआ है। तो उसको ढूंढना बहुत ज़रूरी है अभी तक, क्योंकि हो ना हो उसी पे ही सारा केस टिका हुआ है, क्योंकि वहीं से शुरुआत हुई थी। और आ, मैंने वो सोलह तारीख के गेस्ट के बारे में क्यों बोला कि मतलब वो हो सकते हैं, इसलिए क्योंकि उनके आने से पहले कभी भी अंकिता के साथ उन्होंने ऐसी कभी कोई बात नहीं की। जब वो आते हैं और वहाँ पे रहते हैं, फिर वो अंकित अंकिता से फिर वैसी बात करता है सर्विस से लेके, उनसे पहले कभी नहीं की, तो ऑब्वियस सी बात है उन पे शक तो जाएगा। तो इसलिए मैंने उनके बारे में उनको संज्ञान में लेने के लिए कहा था कि मतलब ये हो सकते हैं, ठीक है ना। और दूसरी बात आ, मतलब मैंने पहले भी आशुतोष नेगी जी को भी बोली थी कि मुझे वहाँ पे आने में ना अब बहुत प्रॉब्लम होती है। पहले तो मैं चलो आ जाता था, अब भी देखो अब सब कुछ सामने दिख रहा है, ठीक है ना। अब खुद मतलब यूके के लोगों को, उत्तराखंड के लोगों को खुद पुलिस पे यकीन नहीं है, तो फिर मैं कैसे कर सकता हूँ उत्तराखंड की पुलिस पे यकीन। इसलिए मैं उनको हमेशा कहता हूँ कि अगर मैं वहाँ आऊँगा तो मैं अपनी जे एंड के पुलिस की सिक्योरिटी के साथ ही आऊँगा, कि मुझे अपनी भी अब सिक्योरिटी की कंसर्न है, ठीक है ना। हाँ, बस मुझे यही कहना था।